हम मेंसे बहुत से लोग एक अच्छी रात के अराम और अलारम के आवाज के बिना एक सुन्दर सुभा का सपना देखते हैं ऐसा लगता है कि हमें सिर् नीन की ही जरुवत है और एक बार हम जितना चाहे उतना सो जाए तो हमारे जीवन के सारे तनाव सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे लेकिन जैसे सिख्ये के दो पैलू होते हैं वैसे ही कोई भी चीज हद महीं अच्छी होती है चाहे वो नीनधी क्यों ना हो हाला कि हम अगर बिना किसी पावंदी के सोते रहे तो नीन हमारी दोस्ते दुश्मन में बदल सकती है और इसका सीधा असर हमारे शरीर पर होगा जो कि आपके लिए काफी हानिकारक हो सकता है आज की इस वीडियो में हम इसी विशे पर बात करेंगे कि अगर आप बहुत जादा सोते होतो तो आपके शरीर पर इसका क्या असर होगा चलिए बढ़ता है प्रोब्लम नमबर वन पर अगर आप जादा सोते हो तो पहली प्रोब्लम आप हर समय ठकान मैसूस करेंगे अब आप सोच रहे होंगे हमने तो अपनी नीन अच्छे से पूरी कर ली है अब तो हम पूरा दिन फ्रेश और एनरजेटिक फिल करेंगे लेकिन बिल्कुल इसका उल्टा होता है आपके अंदर ठकान और आलास आ जाता है जिसकी वज़े से आप किसी भी काम में फोकस नहीं कर पाते हो एक हेल्दी बॉटी के लिए साथ से नौ घंटी की नीन जरूरी है अगर आप इससे ज़्यादा सोते हो तो आपको मेंटल स्ट्रेस फिल होगा जिसकी वज़े से आपका भेवियर कावे चिर्शिडा भी हो सकता है प्रॉबलम नमबर टू आपको सिर्दरत होने का ख़दरा हो सकता है ये ओवर स्लिप एक कॉमन साइन है जो नियूरो ट्रांस्मिटर के मैस्फिरिन के कारण होता है बहुत ज़्यादा नीन आम तोर पर तनाओ और सर्दरत का कारण बनता है इसके अलावा अगर आप खराटे लेते हो तो आपको सिर्दरत के साथ ही सुवा नीन से जागना होगा एक सर्वें पता चला है कि 60% खराटा लेने वाले लोगों को अक्सर सिर्दरत के समस्या रहती है प्रॉबलम नमबर थ्री आपकी क्रोनिक कंडिशन बिगड़ सकती है बहुत बात ज़्यादा सोने से डिप्लेशन और पीट दरज जैसी प्रॉबलम आपको फेस करनी पड़ सकती है अगर आप रात के दोरान हवा के लिए हाफते हैं जिसे स्लीप एप्निया भी कहा जाता है तो आपको खराब नीन के कारण नीन पूरी करने के लिए ज़्यादा टाइम बैट पर बिताना पड़ेगा जिसके वज़े से आपको हाट अटैक जैसी प्रॉबलम भी हो सकती है आप खुद को हमेशा चिर्षिडा और इरिडेडेड महसूस करेंगे खुश और उर्जय से भारपूर महसूस करने की बज़ाए आप चिर्षिडा हाट और गुस्सा महसूस करते हो यह हमेशा जादा सोने के वज़े से ही होता है जागने से पहले ही ठका हुआ महसूस करना और यह फिल करना कि आप जादा प्रोड़क्टिव नहीं हो जितना आप चाते हो जिसके वज़े से आपका मूर खराब हो सकता है और आप चिर्षिड़े और क्रोधित बन जाएंगे इसलिए हाट से जादा सोना अवाइट कीजिए लाश्ट एंड मोस् डेंजेरेस प्रोब्लम आप समय से पहले ही बूड़े हो सकते हो जादा सोने के कारण ना केवल आपके चैरे की उमर तेजी से बढ़ती है बलकि आपके दिमाग भी काफी धीमा चलता है एक सर्वे के अनुसर जो इंसान 10 से 12 घंटा सोता है जादा सोने के वज़े से उसकी फेस में जूरिया आ जाएगी जिससे वो 2 साल तक बड़ा दिख सकता है इसके अलावा जादा सोने के वज़े से मेटाबॉलिजम धीमा हो जाता है और बजन भी काफी तेजी से बढ़ने लगता है फिलहाल तो हमें इसने कोई फरक नहीं पड़ेगा पर आगे चल के ये हमें काफी तकलीफ दे सकता है तो फ्रेंड्स यही थे वो डिसीस जो हमें जादा सोने के वज़े से हो सकते है अगर मैंने कोई डिसीस मिस कर दी है तो उसके लिए माफी चाहूंगा आप कोई सी डिसीस फेस कर रहे हैं हमें कॉमेंट सेक्षेन में जरूर बताना थोड़ा भी हमारा ये वीडियो आपको यूसपूल लगा हो तो उसे अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें वीडियो बसंद आया हो तो लाइक करना और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तो तब तक के लिए पीस आउट